This is SRIRAM Sharma, a biology teacher. आज हम लोग एक चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है microbes in human welfare. That mean microbes का ह्यूमन वेलफेयर में क्या यूज है। सबसे पहले हमें समझना होगा कि Microbes क्या होते हैं। चलिए समझते हैं। Microbes वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ रहे हैं मेरे बच्चों? Microbes. क्या होते हैं Microbes, जल्दी से बताइए। Microbes वो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म हैं जिनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। That mean उनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे बैक्टीरिया, आपने नाम सुना होगा बैक्टीरिया का, आपने नाम सुना होगा वायरस का, फंजाई का। तो ये बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, इन सबको हम Microbes कहते हैं। तो I hope इतनी बात तो आपको क्लियर हो गई होगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं। इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे कि Microbes का कैसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं हाउस होल्ड प्रोडक्ट बनाने में, इनका इस्तेमाल हो सकता है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाने में, सीवेज ट्रीटमेंट में, इसके अलावा बायोगैस प्रोडक्शन में इनका इस्तेमाल होता है, बायो कंट्रोल एजेंट की तरह हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा बायो फर्टिलाइजर की तरह इस्तेमाल इनका किया जा सकता है। सो फाइनली हमने क्या देखा, Microbes का यूज हम इस चैप्टर में सिक्स पॉइंट पर देखने वाले हैं। एक, बायो फर्टिलाइजर की तरह माइक्रोब का यूज, बायो कंट्रोल एजेंट की तरह, बायोगैस प्रोडक्शन में माइक्रोब का यूज। इसके अलावा हमने देखा सीवेज ट्रीटमेंट में भी माइक्रोब का यूज होता है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाने में यूज होता है और फाइनली हाउस होल्ड प्रोडक्ट बनाने में इनका यूज होता है। अब वन बाय वन हम लोग क्या देखने वाले हैं, वन बाय वन हम देखने वाले हैं कि ये जो Microbes हैं, ये जो सिक्स पॉइंट मैंने बताए, इस तरह से इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Microbes used in household product. Household product बनाने में हमें माइक्रोब का यूज करना है। तो वो प्रोडक्ट कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे for example dairy product. Dairy products कौन से हैं, जैसे मान लीजिए हमें दूध से दही बनाना है, दैट मीन कर्ड, हमें चीज़ बनाना है। इसके अलावा भी कई चीज़ें होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हम योगर्ट बना सकते हैं, बटर मिल्क बना सकते हैं, क्रीम बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हम Dairy Products की फॉर्म में बना सकते हैं by the use of these Microbes. इसके अलावा हम डो बना सकते हैं। डो तो हम जानते ही हैं, जैसे इडली बनाते हैं, डोसा बनाते हैं, तो उसका बैटर एक तैयार करते हैं, उस बैटर को हम डो बोलते हैं। तो डो ब्रेड बनाने के लिए भी इस्तेमाल होता है, डोसा के लिए और इडली के लिए। तो ये भी क्या हो गए आपके हाउस होल्ड प्रोडक्ट। फिर होता है टोडी। क्या होता है मेरे बच्चों? टोडी। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई? तो फिर से देख लीजिए हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, हाउस होल्ड प्रोडक्ट बनाने में माइक्रोब का यूज क्या है। वन बाय वन देखेंगे। तो हमने यहाँ पर आपको कितने पॉइंट बताए? नंबर वन Dairy Products बनाने में, नंबर टू डो बनाने में, नंबर थ्री टोडी बनाने में। तो ये तीन चीज़ें हमें वन बाय वन देखनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमें स्टार्ट करते हैं Dairy Products बनाने में इन माइक्रोब का यूज़ कैसे होगा। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कर्ड की, मतलब दूध से हमें दही बनाना है। क्या बनाना है मेरे बच्चों? कर्ड। तो सबसे पहले हम देखेंगे कर्ड making क्या होती है, मतलब हम कर्ड कैसे बना सकते हैं। चलिए देखते हैं। देखिए कर्ड बनाने के लिए हमें चाहिए लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। क्या चाहिए मेरे बच्चों? लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। इसको हम शॉर्ट में एल ए बी कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बच्चों? L A B. अब देखते हैं, इसका एग्जाम्पल है लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस एक एल ए बी है जिसको हम लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया कहते हैं, and it is capable to convert fresh milk into curd. मतलब ये फ्रेश मिल्क को कर्ड में बदलने की कैपेबिलिटी रखता है। कौन? L A B. अब बात करते हैं ये कैसे कर रहा है मिल्क को कर्ड में change. It converts milk to curd by producing acid. ये मिल्क को कैसे कन्वर्ट कर रहा है? एसिड प्रोड्यूस करके। इसके अलावा ये क्या कर सकता है? मिल्क की प्रोटीन को पार्शियली डाइजेस्ट भी कर सकता है। That mean partially digest milk protein. Milk protein का नाम क्या होता है? केसीन, जिसको पैराकेसीन में ये चेंज करता है। Then उसी पैराकेसीन को कैल्शियम पैराकेसिनेट में कन्वर्ट कर लेता है। फिलहाल ये चीज़ तो हम आगे देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now move on to next point. Next point ये कहता है कि अगर आप फ्रेश मिल्क को कर्ड में बदलना चाहते हो तो आपको उसमें थोड़ा सा कर्ड मिलाना पड़ेगा। उस कर्ड को हम इनोकुलम या स्टार्टर कहेंगे। मतलब समझ में नहीं आया। हमने क्या करा, थोड़ा सा फ्रेश मिल्क लिया और उसमें थोड़ा सा कर्ड डाल दिया, तो पूरा का पूरा जो मिल्क है वो कर्ड में बदल जाएगा। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि कर्ड के अंदर ऑलरेडी लैक्टोबैसिलस नाम के बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। अच्छा, इसको लगभग 40 डिग्री और थोड़ा सा 40 डिग्री से कम टेम्परेचर चाहिए होता है कर्ड में बदलने के लिए। ठीक है, फिर से सुनिए, हमने फ्रेश मिल्क लिया, उसमें थोड़ा सा कर्ड मिला दिया और उस कर्ड के पास क्या था? लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, LAB। ये जो बैक्टीरिया था इसने उस दूध को कर्ड में बदल दिया।
टेम्परेचर कितना रिक्वायर्ड है? अप्रॉक्स 40 डिग्री सेंटीग्रेड और लेस देन 40। क्लियर हो गया? तो देखते हैं क्या बात समझ में आई। तो देखिए क्या किया हमने, फ्रेश मिल्क को में क्या ऐड कर दिया? कर्ड। लिखेंगे fresh milk can be converted into converted to curd by adding what? Some curd. और ये सम कर्ड क्या है? इनोकुलम है। क्या है मेरे बच्चे? ये एक इनोकुलम है। इनोकुलम कह दो या स्टार्टर कह दो, ये वो चीज़ है जिसको ऐड करने से मिल्क कर्ड में बदल जाएगा। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now move on to next point. Curd is more nutritious than milk. क्यों? क्योंकि इसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व प्रेजेंट होता है। हमारा जो कर्ड है वो मिल्क के कंपेयर में ज़्यादा न्यूट्रिशियस है। इसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व प्रेजेंट होता है जो हमारी गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। अब मेरी बात समझो बच्चों, क्या कर्ड में कुछ और भी होता है? हाँ, कुछ ऑर्गेनिक एसिड्स भी होते हैं, लेकिन हम मेनली बात किसकी करेंगे? विटामिन बी ट्वेल्व की, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की। ठीक है, ये बात I hope आपको क्लियर हो गई होगी। चलिए एक छोटा सा रिकैप लेते हैं। हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? Dairy Products की। हम लोग बात कर रहे हैं Dairy Products की। देखिए Dairy Products में हम सबसे पहले बात कर रहे हैं कर्ड की। ये जो कर्ड है इसको बनाने के लिए हमें एल ए बी चाहिए, मतलब लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। अब ये जो एल ए बी है जिसको आप लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया कह रहे हैं, इसका बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है लैक्टोबैसिलस, जो कि मिल्क को कर्ड में बदल सकता है। क्या कर सकता है? आपके मिल्क को कन्वर्ट कर सकता है into milk, sorry into curd. Milk को किसमें कन्वर्ट कर सकता है? कर्ड में। कैसे? बाय कन्वर्टिंग, अ, और बाय प्रोड्यूसिंग एसिड। इसके अलावा ये जो एंजाइम है मिल्क को पार्शियली डाइजेस्ट भी कर सकता है। इस लाइन को एक बार फिर से देखते हैं। जो बैक्टीरिया है ये मिल्क को कन्वर्ट कर सकता है into curd by producing acid, और क्या कर सकता है? पार्शियली डाइजेस्ट कर सकता है मिल्क की प्रोटीन को। क्या नाम बताया था मिल्क की प्रोटीन का? केसीन। और ये केसीन फाइनली किसे बदल जाता है? कैल्शियम पैराकेसीन या कैल्शियम पैराकेसीन है। नेक्स्ट पॉइंट हमने समझा कि जो फ्रेश मिल्क है उसको अगर हमें कर्ड में बदलना है तो हम क्या करेंगे? फ्रेश मिल्क में थोड़ा सा कर्ड ऐड कर देंगे एज इनोकुलम। हम क्या कर देंगे? जो फ्रेश मिल्क है उसमें हम थोड़ा सा कर्ड ऐड कर देंगे एज इनोकुलम या स्टार्टर, और उससे क्या होगा, ये मिल्क किसमें बदल जाएगा? कर्ड में। फिर आपसे अगर पूछ लें कि लगभग कितना टेम्परेचर चाहिए होता है, तो लगभग 40 डिग्री के आसपास, और मिल्क कर्ड में बदल जाता है।
फिर हमने बताया था curd is more nutritious than milk. क्यों? क्योंकि इसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व और कई सारे ऑर्गेनिक एसिड होते हैं। हमने केवल तीन पॉइंट देखे। क्या मिल्क बनाने के लिए क्या चाहिए? Bacteria, lactic acid bacteria. हम मिल्क को कर्ड बदलने के लिए क्या ऐड करते हैं? इनोकुलम, मतलब थोड़ा सा दही। और तीसरा पॉइंट हमने याद किया कि ये मिल्क से मिल्क से ज़्यादा न्यूट्रिशियस है क्योंकि इसमें विटामिन बी ट्वेल्व होता है। अब हम देखने वाले हैं डो मेकिंग में माइक्रोब का क्या यूज होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ब्रेड बनाने में हम जिसका इस्तेमाल करते हैं वो होता है ईस्ट, जिसका नाम होता है सैक्रोमाइसिस सेरेविसेई। तो क्या नाम है? ईस्ट। ईस्ट को हम यहाँ पर बेकर्स ईस्ट कह रहे हैं और ये जो बेकर ईस्ट है इसी का बॉटनिकल नेम होता है सैक्रोमाइसिस सेरेविसेई। सैक्रोमाइसिस सेरेविसेई ईस्ट का नाम है जो कि ब्रेड के डो बनाने में इस्तेमाल होता है। आपने देखा होगा जो डो होता है काफ़ी सॉफ्ट होता है। ब्रेड आप छू के देखो, ब्रेड काफ़ी सॉफ्ट लगती है। रीज़न समझिए क्या है। सपोज करिए ये आपने एक डो तैयार किया, अब इस डो के अंदर कई सारे बैक्टीरिया रह रहे हैं, तो वो बैक्टीरिया क्या करेंगे? सी ओ टू रिलीज़ करेंगे, एथाइल अल्कोहल रिलीज़ करेंगे। मेनली हम सी ओ टू की बात कर रहे हैं। तो जो सी ओ टू बाहर निकलेगी तो इसमें पोर्स बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे मेरे बच्चों? जब सी ओ टू बाहर निकलेगी तो इसमें से पोर्स बन जाएंगे और जितने ज़्यादा ब्रेड में पोर्स होते हैं वो उतना ही सॉफ्ट होता है। I hope इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। क्या बताया मैंने? जो हमने डो तैयार किया उस डो के अंदर माइक्रोब थे जिसका नाम है बैक्टीरिया। जब वो रेस्पिरेशन करेंगे तो वो सी ओ टू रिलीज़ करेंगे और वो जब सी ओ टू बाहर निकलेगी तो वो जो आपका डो है वो पोरस हो जाएगा, उसमें छेद हो जाएंगे और उसकी वजह से वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे कि हम डो बनाएंगे डोसा, उपमा, इडली, इनके में क्या इस्तेमाल होगा। इनके में ईस्ट इस्तेमाल नहीं होता, इसमें बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए डोसा हो या इडली हो, दोनों के में ही बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जाता है। अब चाहे बैक्टीरिया हो या हो ईस्ट, दोनों ही सी ओ टू रिलीज करेंगे और सी ओ टू जितना ज़्यादा रिलीज होगा वो उतने ही ज़्यादा पोर्स बनाएंगे डो में, और डो में जितने ज़्यादा पोर्स होंगे वो उतना ही सॉफ्ट होगा। तो फाइनली डो मेकिंग में हमने दो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ देखा, एक बेकर ईस्ट जिसका नाम सैक्रोमाइसिस सेरेविसेई है और दूसरा बैक्टीरिया। ब्रेड बनाने में ईस्ट का और डोसा और इडली के डो बनाने में हमें बैक्टीरिया का इस्तेमाल करना होता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब हम बात करेंगे Toddy making में। Toddy making में भी माइक्रोब का इस्तेमाल किया जाता है। टोडी है क्या? टोडी को वैसे तो हम बोलते हैं ताड़ी, सामान्य भाषा में इसको ताड़ी बोला जाता है। ताड़ी कुछ और नहीं, ताड़ के पेड़ से निकला हुआ एक सैप है। ये ताड़ क्या होता है? Palm tree. चलिए बताते हैं।
ये जो टोडी होती है, इस टोडी को हम बनाते कैसे हैं? देखिए, टोडी को हम बनाएंगे फर्मेंटिंग सैप ऑफ पाम से। जो पाम ट्री होता है, ताड़ का पेड़ बोलते हैं, इससे एक लिक्विड पार्ट निकलता है, उसको हम बोलते हैं सैप। क्या बोलते हैं मेरे बच्चों? सैप। तो पाम का ये जो सैप है, इसको हम सड़ाते हैं, फर्मेंटेशन करते हैं। फर्मेंटेशन से जो एक ड्रिंक तैयार होती है उसको हम टोडी बोलते हैं। ठीक है बच्चों, तो हमने कर्ड देख लिया, हमने डो मेकिंग देख ली, टोडी देख ली। अब एक चीज़ रह गई पीछे, उसका नाम है चीज़। दो तरह की चीज़ हम आपको पढ़ाएंगे। अब हम आपको दो टाइप के चीज़ पढ़ाने वाले हैं। कौन कौन से? रकफोर्ट चीज़ और स्विस चीज़। तो ये बात हुई रकफोर्ट चीज़ और स्विस चीज़ में। तो रकफोर्ट चीज़ हो चाहे स्विस चीज़ हो, इन दोनों को बनाने के लिए हम माइक्रोब की ज़रूरत होती है। रकफोर्ट चीज़ बनाने के लिए हमें चाहिए होता है फंगस, और जो हमारा स्विस चीज़ होता है उसको बनाने के लिए चाहिए होता है बैक्टीरिया। चलिए तो सबसे पहले देखते हैं जो रकफोर्ट चीज़ है उसको बनाने के लिए कौन सा फंजाई चाहिए। उसका नाम है पेनिसिलियम रकफोर्टी और दूसरे वाले का नाम है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। चलिए एक बार फिर से देखते हैं। हम आपको बता रहे हैं दो चीज़ें। हम बता रहे हैं आपको रकफोर्ट चीज़ के बारे में। रकफोर्ट चीज़ जो होता है ये बनता है एक फंगस से जिसका नाम है पेनिसिलियम रकफोर्टी। ऐसे ही जो स्विस चीज़ होता है वो बना होता है एक बैक्टीरिया से जिसका नाम है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। क्या नाम बच्चों? प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। ये एक बैक्टीरिया है। That mean fungus और बैक्टीरिया दोनों का यूज होता है चीज़ बनाने में। अब मैं ज़रा आपको दिखा देता हूँ ये चीज़ कैसे लगते हैं देखने में। चलिए देखें। तो ये देखिए, ये जो आपको दिख रहा है ये है आपकी रकफोर्ट चीज़। जो रकफोर्ट चीज़ होती है इसमें देखो कई सारे होल्स दिखाई दे रहे हैं। ये है फंजाई ने जो सी ओ टू रिलीज़ करी, जब वो सी ओ टू बाहर आई तो उसकी वजह से ये होल्स बन गए। और इसमें आप जगह जगह black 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 spots देख रहे हैं, वो फंगस की वजह से स्पॉट है और उसकी वजह से इसमें एक स्पाइसी फ्लेवर आता है। तो ये फ्लेवर भी है, होल भी है। ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूँ स्विस चीज़। तो ये देखिए, ये क्या है? स्विस चीज़। इसमें तो बहुत बड़े बड़े होल हैं, मतलब जो प्रोपियोनी बैक्टीरिया शर्मानी है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सी ओ टू रिलीज़ करता है, उसकी वजह से इसमें होल बन गए हैं। और ये देखिए कितना स्वादिष्ट लग रहा है, देखने में ही स्वादिष्ट है। तो ये बन गया हमारा चीज़। सो फाइनली आज हमने एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया जिसका नाम था microbes used in household product, जिसमें हमने क्या-क्या पढ़ा।
हमने Dairy Products कैसे बनते हैं माइक्रोब की उससे देखा, जिसमें हमने कर्ड और चीज़ का बनना देखा। कर्ड बना बैक्टीरिया, कौन सा? लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, और चीज़ बना फंजाई और बैक्टीरिया दोनों से, जिसमें स्वीज बना था बैक्टीरिया से प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी, और रकफोर्ट चीज़ बना था आपके फंजाई से, जिसका नाम था पेनिसिलियम रकफोर्टी। फिर हमने डो making देखी। डो हमने जो ब्रेड का डो बनाया था वो ईस्ट से बना था, सैक्रोमाइसिस सेरेविसे, जबकि डोसा और इडली का जो हमने बनाया था डो, वो किससे बना था? वो बना था बैक्टीरिया से। फिर हमने बात की थी टोडी, जो कि माइक्रोब का यूज करके फर्मेंटेशन करके बनाया गया था। ये टोडी पाम के सेप से बनाया था और फर्मेंटेशन करने में इसमें भी ईस्ट का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके आगे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टर्न में। I hope यहाँ तक तो आपको क्लियर हुआ होगा। अगर आपको कोई कमी लगती है तो प्लीज़ let me know, जिससे कि मैं अपने लेक्चर को और अच्छा कर पाऊँ। Thank you so much बच्चों, bye bye, take care, have a nice day.